कोरोना के संकट काल में जरूरतमंदों की मदद के लिए लोगों ने अनेक तरह की पहल की है। इसी कड़ी में दुर्ग जिले के भिलाई शहर में गरीब परिवारों की मदद के लिए एक Aata Bank बनाया गया है। एक अंतर्राष्ट्रीय स्वयंसेवी संस्था के सदस्यों ने कम खर्च पर यहां Aata Bank उपलब्ध कराया है ताकि गरीब परिवारों की मदद की जा सके। संस्था की स्थानीय इकाई की अध्यक्ष विभा भूटानी ने बताया कि न्यूनतम शुल्क लेकर गरीब परिवारों को आटे का पैकेट दिया जाता है।
हम सुनते ही लोग फटाफट जो है सोचते हैं पैसा देना है और पैसा निकालना है, जमा करें और निकालें। पर ये इस प्रकार का बैंक नहीं है, ये एक प्रकार का Aata Bank है जहाँ पर लोगों को कम दरों में हम आटा मुहैया कराते हैं।
संस्था की एक अन्य पदाधिकारी रेविका बेदी ने बताया कि इस प्रयास को स्थानीय व्यापारियों ने भी काफी मदद मिल रही है। वहीं शहर के अन्य लोगों ने भी इस पहल की सराहना की है।
कार्ड जो है बनाया हुआ है। लोग यहाँ पर आते हैं और तीस रुपए में रजिस्टर कराते हैं, उसके बाद उनको वो कार्ड लेकर ही आना होता है यहाँ। और जब वो कार्ड हमें दिखाते हैं, वो कार्ड हम बनाते हैं, आधार कार्ड लेते हैं, उनकी एक फोटो लेते हैं और उसके बाद हम उनको कार्ड बना के देते हैं। वो कार्ड लेकर आते हैं और साथ में हमें हंड्रेड रुपीज देते हैं और उसके बाद एक पैकेट आटा लेकर चले जाते हैं पंद्रह पंद्रह दिनों में, ताकि वो इस आटे का मिसयूज न कर सके। इसलिए हमने रखा है कि एक फैमिली को पर हेड पंद्रह दिनों के अंदर आटा मिलेगा और महीने में दो बार आटा वो लेकर चले जाते हैं।
वहीं इस बैंक से आटा लेने वाली दो महिलाओं ने बताया कि कोरोना के कठिन समय में इस संस्था से उन्हें पर्याप्त आटा मिल रहा है। इससे पैसे की बचत भी हो रही है।
आटा लेने के लिए ये आटा बहुत अच्छा आटा है, रोटी भी बहुत अच्छी बनती है इसकी। और बाहर में लेते तो दस रुपये ज़्यादा रहते हैं, यहाँ दस रुपया कम है, बीस रुपया किलो है यहाँ पर ही।
मेरा नाम राधिका यादव है। हम लोग यहाँ लायंस क्लब में आटा लेने आते हैं। यहाँ का आटा अच्छा रहता है, साफ़ सुथरा रहता है और हमें सस्ते में भी मिल जाता है। जैसे हम लोग मार्केट में एक सौ साठ रुपये में ख़रीदते हैं तो यहाँ हम लोगों को सौ रुपये में मिल, हमारा साठ रुपये का बचत हो जाता है।
संस्था ने अपने कामकाज को पारदर्शी बनाने के लिए सभी गरीब परिवारों के लिए एक पासबुक बनाया है ताकि महीने में उन्हें मिलने वाले आटे का हिसाब रखा जा सके, साथ ही इसका दुरुपयोग भी न होने पाए। अनूठी पहल के कारण इस Aata Bank को पड़ोस के अन्य इलाकों में भी शुरू करने की मांग।